प्रयागराज में हुई हिंसा का आज तीसरा दिन है और हम मौजूद हैं अटाला क्षेत्र में। आपको तस्वीरें दिखाना चाहते हैं कि आज तीसरे दिन की ये तस्वीर है। हालांकि आज एक बड़ी कार्रवाई हुई है प्रयागराज में। आज मोहम्मद जावेद का जो घर है, जो मुख्य आरोपी है, उसका ढाया गया है और ये शाम की तस्वीर है अटाला क्षेत्र की। ये वही वो जगह है जहां पर अब से ठीक दो दिन पहले पत्थरबाजों ने यहाँ पर पत्थरबाजी की थी और तांडव मचाया था। और आपको हम इधर की तस्वीर दिखाना चाहते हैं कि ये वही वो गली है, आप देख सकते हैं यहाँ पर भारी संख्या में पुलिस बल बैठा हुआ है और ये जो गली है यहाँ पर बैरिकेडिंग्स यहाँ पर जो है लगा के रखी गई है और इसी गली से कई उपद्रवी जो है वो यहाँ पर आते हैं और पथराव करते हैं, पुलिस कर्मियों करते हैं, मीडिया के कर्मियों करते हैं। और ये वही वो सड़क है, आप देख सकते हैं, जो दो दिन पहले यहाँ पर जितने भी लोग थे जो एक समुदाय के बताए जा रहे हैं वो यहाँ पर आते हैं और यहाँ पर जम करके बवाल होता है। देर शाम के बाद से गिरफ्तारी होती है। और अगर हम प्रयागराज की बात करें तो तीन मुकदमे जो है वो दर्ज हैं खुलदाबाद थाने में और करेली थाने में। इक्यानवे लोग जो है वो गिरफ्तार किए गए हैं। पाँच हज़ार के खिलाफ जो है अज्ञात एफआईआर जो है वो दर्ज की गई है। और ये तीसरे दिन की शाम की तस्वीर है कि अभी भी जो दुकानें हैं वो आप देख सकते हैं कि बंद है और बैरिकेडिंग्स अगर की बात करें तो लगाई गई है दोनों छोर से। जो बेहद ज़रूरी काम के लिए निकल रहे हैं बस उन्हीं को ही इजाज़त है कि वो आ सकते हैं। और अगर हम इधर की तस्वीर की बात करें तो आप देख सकते हैं ये जो रास्ता है ये नुरल्ला रोड के लिए जाता है और ये भी आपको सुनसान दिख रहा होगा। तो ऐसे में हमारे घर के जो ठीक पीछे भी आप देख सकते हैं कि ये लोग के घर है और ये एक कार भी आप देख सकते हैं जो उस दिन से खड़ी है और शीशा जो है वो टूटा हुआ है। तो ये नज़ारा जो है अटाला क्षेत्र का नज़ारा है। आपको जगह-जगह पुलिस के जवान जो हैं वो आपको दिखाई दे रहे होंगे। अगर हम दो दिन पहले की तस्वीर की बात करें तो इस सड़क पर हमेशा रौनक देखी जाती थी, क्योंकि यहाँ पर काफ़ी होटल्स थे जहाँ पर नॉनवेज बहुत मिलता था। लेकिन अब आप देख सकते हैं कि पूरा का पूरा जो इलाका है वो सुनसान है और अभी भी जो बैरिकेडिंग जो लगाई गई है वो बेहद ज़रूरी लोग के लिए ही खोली जाती है कि जो लोग जा रहे हैं जिनको बेहद महत्वपूर्ण कार्य है वही लोग इस सड़क पर आवागमन करेंगे। तो ऐसे में ये हम कह सकते हैं कि तीसरे दिन बेहद खामोश है ये अटाला शहर। और आज एक बड़ी कार्रवाई जो मुख्य आरोपी है मोहम्मद जावेद उसके घर में हुई है और अब देखना ये होगा कि जो अन्य आरोपी हैं उस पर कार्रवाई कब होती है। वीडियो जर्नलिस्ट संगीत उपाध्याय के साथ सैयद आखिर रजा, Punjab Kesari TV, प्रयागराज।
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube चैनल को Subscribe करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।